Hey guys, what's up? I hope you are all doing well. मेरा नाम Vivek Kumar है, मैं आप सभी का PSC Journey channel पे स्वागत करता हूं। आप देख रहे होंगे news में किस तरह से हलचल मची हुई है राज्यसभा चुनाव को लेकर के, जहां पे तीन राज्य काफ़ी ज़्यादा आपके आज के डेट में हाईलाइटेड है, कर्नाटक, यूपी एंड हिमाचल प्रदेश। इस वीडियो में हम लोग कर्नाटक और यूपी के बारे में नहीं डिस्कस करेंगे, हम लोग हिमाचल प्रदेश के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हुए चलेंगे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके GS paper two that is governance paper से रिलेटेड ये आपका news है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से यहाँ पे कांग्रेस सरकार सत्ता में रह करके भी बीजेपी से हार गई, उसके बारे में जानेंगे। हिमाचल प्रदेश हम लोग देखेंगे कि वो भारत में किस जगह पे स्थित है, इसकी बाउंड्री किन किन राज्यों से टच करती है, यहाँ के कैपिटल्स के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, यहाँ के मुख्यमंत्री के बारे में हम लोग जानेंगे, यहाँ पे राज्यसभा चुनाव का जो रिजल्ट आया है उसको डिटेल में जीत डिस्कस करेंगे, किस तरह से बीजेपी के द्वारा जीत दर्ज की गई है। इसके साथ साथ स्पीकर की पावर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे और शेड्यूल टेन के बारे में भी हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो ये सारे टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारे टॉपिक को हम लोग यहाँ पे कवर करते हुए चलेंगे। बने रहिए वीडियो में, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा ताकि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो सके और एक तरह से करंट अफेयर को आप पॉलिटी से किस तरह से लिंक कर सकेंगे वो आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ में आएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं हिमाचल प्रदेश जो है वो भारत, उत्तरी भारत में आपको यहाँ पे स्थित है। इसकी बाउंड्री जो है वो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड के साथ ये शेयर करता है। अगर मैं अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर की बात करूँ तो ये आपका चाइना तिब्बत वाला एरिया जो है उसके साथ भी ये अपनी बाउंड्री को टच करता है। इसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ की दो कैपिटल है, एक है शिमला जो कि समर कैपिटल है, एक है धर्मशाला जो कि विंटर कैपिटल है। चलिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसकी दो कैपिटल क्यों है, ठीक है, बताइएगा दो कैपिटल क्यों इस राज्य की है, शिमला एंड धर्मशाला। इसके साथ साथ चीफ मिनिस्टर की बात करें तो यहाँ पे सुखविंदर सिंह सुक्खू जी हैं जो कि कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं और इनकी सरकार आज के डेट में आपको हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगी। एज ए स्टेट की अगर हम लोग बात करें तो भारत में एज ए स्टेट जो ये शामिल हुआ है वो 25 जनवरी 1971 में शामिल हुआ है, ये ध्यान रख सकते हैं। और टोटल 12 जिला है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के, ये ध्यान में रख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश की मैप देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे शिमला आपको देखने को मिलेगा जो कि यहाँ की समर कैपिटल है। धर्मशाला यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि यहाँ की विंटर कैपिटल है, ठीक है। कुल्लू मनाली यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिलासपुर देख सकते हैं, लाहौल एंड स्पीति जो कि आज के डेट बहुत ज़्यादा news में बना हुआ है। तो ये सारे जिला है, ये ध्यान में रख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक्स जो कि राज्यसभा चुनाव से रिलेटेड है, किस तरह से यहाँ पे बहुमत होते हुए भी बीजेपी से कांग्रेस की सरकार हार गई, उसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो हिमाचल प्रदेश में आज के डेट में विधानसभा सीट की बात करें तो कुल सीट जो है वो 68 सीट आपको यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा, जहाँ पे कांग्रेस पार्टी के पास अगर हम लोग बात करें तो 40 सीट है, बीजेपी के पास जो है वो आपकी 25 सीट है। इसके साथ साथ जो रिमेनिंग सीट बच गई वो इंडिपेंडेंट सीट आप देख सकते हैं, वो आपकी 3 सीट जो है वो इंडिपेंडेंट सीट है। अब यहाँ पे राज्यसभा चुनाव हुआ जिसमें कांग्रेस की जो 6 सदस्य थे वो क्रॉस इलेक्शन वोट दे करके बीजेपी के समर्थन पे इन्होंने वोट दे दिया। अब यहाँ पे जो कांग्रेस के पास जो सपोर्ट मिला है सदस्यों का, वो 6 सदस्य तो यहाँ से हट करके बीजेपी को सपोर्ट दे दिए, यानी टोटल समर्थन जो यहाँ पे कांग्रेस सरकार को मिला है वोट के रूप में तो वो 34 मिला है। और बीजेपी आप यहाँ पे देख सकते हैं, बीजेपी को यहाँ पे इंडिपेंडेंट का भी समर्थन मिला है और जो 6 सदस्य कांग्रेस से क्रॉस वोटिंग किए उनका भी समर्थन यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो बीजेपी के पास टोटल सीट की अगर हम लोग बात करें तो बीजेपी के पास भी कुल 34 सीट आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के द्वारा यहाँ पे टॉस कराया गया, ठीक है, क्योंकि दोनों के पास बराबर सीट आप देख सकते हैं। तो टॉस यहाँ पे हुआ और टॉस जो हुआ तो उसमें बीजेपी जो है वो आपकी जीत गई, कांग्रेस जो है वो आपकी हार गई। तो देख सकते हैं बीजेपी किस तरह से आ, कांग्रेस सत्ता में रह करके भी उसको हरा दी है, वो यहाँ पे आपको I hope clear हो गया होगा। लेकिन यहीं पे स्टोरी ख़त्म नहीं होता है। अभी आप देख सकते हैं अगर हम लोग बात करें तो बीजेपी के तरफ से जो एक सीट के लिए जो यहाँ पे वोट हो रहा था राज्यसभा चुनाव का, तो वहाँ पे जो उम्मीदवार थे वो हर्ष महाजन थे और कांग्रेस के तरफ से जो उम्मीदवार थे वो अभिषेक मनु सिंघवी जी थे, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ से अगर मैं आपको बैकहैंड स्टोरी बताऊँ तो अभिषेक मनु सिंघवी के जगह पे सोनिया गांधी जी यहाँ पे चुनाव लड़ने वाली थी, लेकिन आंतरिक कलह के वजह से उनको पहले से पता था, आंतरिक कलह हुई थी पार्टी के अंतर्गत, जिसके वजह से वो यहाँ से वोट ना लड़ करके वो राजस्थान जा करके वहाँ से फिर चुनाव लड़ रही थी राज्यसभा को लेकर के। तो यहाँ पे अभिषेक मनु सिंघवी यहाँ पे कांग्रेस की तरफ से यहाँ पे वोट लड़े, जो यहाँ पे हार गए। अभी हर्ष महाजन जो है वो यहाँ पे बीजेपी उम्मीदवार की तरफ से थे और यहाँ पे हर्ष महाजन जी के द्वारा जीत अभी दर्ज की गई है। अभी अगर हम लोग बात करें मुख्यमंत्री की जी के द्वारा, सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा, तो वो यहाँ के मुख्यमंत्री जो बने हैं वो यहाँ पे प्रियंका गांधी के वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा क्लोज थे, जिसके वजह से वो यहाँ पे मुख्यमंत्री बने हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ इसके साथ साथ उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ की कमी देखने को मिली, जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन की क्वालिटीज़ होती है। हमने आ, सारे सदस्य को, अपने सारे विधायक को एक साथ पकड़ करके रखने की, उसमें कमी देखने को मिला, जिसके वजह से ये जो छः सदस्य थे वो बीजेपी को जाकर के वोट दे दिए, जिसके वजह से यहाँ पे आपको चौंतीस वोट यहाँ पे कांग्रेस की देखने को मिलेगी, चालीस सीट होने के बावजूद भी। तो ये एक लैकिंग पॉइंट आपको देखने को मिला कांग्रेस के सरकार में सुखविंदर सिंह सुक्खू के अंतर्गत। तो ये एक पूरा पिक्चर था, ये आप ध्यान से समझ सकते हैं। अब कहाँ पे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें आती हैं उसको अब हम समझते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो ये एक ओवरव्यू था, I hope समझ में आ गया होगा आज राज्यसभा का चुनाव का रिजल्ट किस तरह से हुआ था और किस तरह से बीजेपी के द्वारा जीत दर्ज की गई, वो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन अभी स्टोरी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं मेन पार्ट पे, जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड है, कि किस तरह से अब जो अगला स्टेप होने वाला है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, प्रदेश में, वो किस तरह से आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू को लिंक करेगा और आप उसको किस तरह से अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं, उसके बारे में हम लोग अब डिस्कस करने जा रहे हैं। अब यहाँ पे रोल आता है स्पीकर का। स्पीकर के पावर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे, आर्टिकल्स जो इस चुनाव से रिलेटेड है वो हम लोग आने वो हम लोग अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए इसको और डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो अभी फिलहाल अभी तक हम लोगों ने जो देखा कि अभी फिलहाल बीजेपी के पास कितनी सीट है, चौंतीस, कांग्रेस के पास कितनी सीट है, कांग्रेस के पास जो है वो भी चौंतीस सीट है। लेकिन अभी स्पीकर पिक्चर में नहीं आए हैं। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो स्पीकर का होगा। स्पीकर जो यहाँ के हैं वो बेसिकली कौन है, कुलदीप सिंह पठानिया। याद रखिएगा, कुलदीप सिंह पठानिया ये यहाँ के स्पीकर है। और डिप्टी स्पीकर की बात करें तो वो है विनय कुमार। फिलहाल अभी डिप्टी स्पीकर का कोई रोल नहीं है। अभी स्पीकर यहाँ पे पिक्चर में आएंगे और इनके तहत अभी जो छह सदस्य जो क्रॉस वोटिंग किए हैं, जो कांग्रेस में रह करके बीजेपी को सपोर्ट किए हैं, उनके, उनको यहाँ पे, उनकी वोट को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई आने वाले दिनों में किया जाएगा स्पीकर के द्वारा। डिस्क्वालीफाई क्यों किया जाएगा? क्योंकि डिस्क्वालीफाई किया जाएगा एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत। एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत यहाँ पे शेड्यूल टेन का स्पीकर यूज करेंगे और रूल सिक्स के तहत उन छह सदस्य को, छह सदस्य की वोट को डिस्क्वालीफाई यहाँ पे किया जाएगा, क्योंकि उनको जो वोट मिली थी वो कांग्रेस की सरकार में रह करके मिली थी, जिसका फायदा उन्होंने गलत तरीके से उठा करके वो बीजेपी को सपोर्ट किए थे। ठीक है, ठीक है। और अभी फिलहाल अगर हम लोग बात करें एंटी डिफेक्शन लॉ की बात करें तो एंटी डिफेक्शन लॉ भारत के संविधान में बावनवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत 1985 में टेंथ शेड्यूल के तहत इसको यहाँ पे ऐड किया गया है। यहाँ पे जो छह सदस्य जो क्रॉस वोटिंग किए हैं वो आर्टिकल 191(2 के तहत उनकी वोट को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्योंकि उनको यहाँ पे जो वोट दिया गया था वो कांग्रेस के सरकार में रह करके उनको वोट दिया गया था, जिसका उन्होंने वो बेसिकली कांग्रेस के सरकार के अगेंस्ट जाकर के बीजेपी को सपोर्ट करने के वजह से ये आर्टिकल 191(2 का उपयोग यहाँ पे करने के बाद एमएलए को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा और शेड्यूल 10 रूल 6 के तहत स्पीकर इनको डिस्क्वालीफाई करेंगी, ये ध्यान में रख सकते हैं। ठीक है, तो ये एंटी डिफेक्शन लॉ का यूज हो गया, ये ध्यान रख सकते हैं। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ अब आगे क्या होगा पिक्चर में, अब वो छह सदस्य जो होंगे जिनकी वोट यहाँ पे बीजेपी जो उन्होंने क्रॉस वोट किया, उनकी सदस्य को, उनकी वोट को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। तो टोटल कुल जो टोटल सीट है वो 68 है, 6 वोट को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो अब हिमाचल प्रदेश में टोटल बासठ सीट बचेगी। बासठ सीट की अगर मैं हाफ करूँ तो 31 सीट आपको देखने को मिलेगा। बहुमत के लिए 32 वोट होने चाहिए, लेकिन अभी अब अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो कांग्रेस के पास जो वोट है वो आपके पास 34 है और बीजेपी की अगर हम लोग बात करें तो बीजेपी के पास 25 प्लस 3 यानी 28 वोट है। इसके तहत अभी भी बहुमत में आप देख सकते हैं कांग्रेस सरकार है, यानी उनकी आ, सत्ता जो है अभी भी बरकरार वहां पे देखने को मिलेगी। लेकिन अभी भी खतरा है वहां पे कांग्रेस सरकार को, क्योंकि अगर बीजेपी और अगर छह सदस्य को ऑपरेशन लोटस के तहत, हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, ऑपरेशन लोटस जो कि मध्य प्रदेश में भी आपको देखने को मिला था कमलनाथ सरकार के रहते हुए, किस तरह से बीजेपी ने ऑपरेशन लोटस का यूज़ किया था वहाँ पे, अगर उसी का सेम वही स्थिति आपको यहाँ हिमाचल प्रदेश में देखने को मिला और, और अगर छह सदस्य को बीजेपी जो है कम से कम अपने में शामिल कर लेती है कांग्रेस पार्टी से, तो यहाँ पे एक तरह से दूसरा ही सिनेरियो देखने को मिलेगा। क्या दूसरा सिनेरियो देखने को मिलेगा, आइए उसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो अगर छह सदस्य को और बीजेपी जो है अपने में शामिल कर लेती है कांग्रेस की, तो अब यहाँ पे स्पीकर फिर शेड्यूल टेन रूल सिक्स के तहत उन छह सदस्य को, छह सदस्य की वोट को डिस्क्वालीफाई कर देंगे। तो फिर टोटल जो वोट बचेगा वो कितना बचेगा, वो टोटल वोट बचेगा 56। अब 56 के हिसाब से बहुमत कितना होना चाहिए सरकार के पास, तो 56 के हिसाब से इसका आधा करेंगे तो 28 और बहुमत के लिए 29 सीट रहनी चाहिए। अब यहाँ पे कांग्रेस के पास अभी फिलहाल 34 सीट है, 6 सदस्य जो है बीजेपी ने इनको अपने में शामिल कर लिया इनकी वोट को क्रॉस वोटिंग के तहत। तो अब कांग्रेस के पास कुल कितनी सीट बच गई, 28 सीट, और बीजेपी के पास भी कितनी हो गई, 28 सीट। अभी फिलहाल दोनों 28-28 वोट पे है। आने वाले टाइम पे अगर इस तरह की स्थिति बनती है तो ये सिनेरियो होने वाला है, वो मैं आपको बता रहा हूँ।
लेकिन बहुमत के लिए कितना चाहिए? 29 चाहिए। तो इस केस में, इस केस में क्या कंडीशन बन सकता है? तो इस केस में हिमाचल प्रदेश में आपको प्रेसिडेंट रूल देखने को मिलेगा। और प्रेसिडेंट रूल किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है आर्टिकल 356 के तहत, ये ध्यान में रख सकते हैं। तो ये आपको यहाँ पे आने वाले दिनों में हिमाचल प्रदेश में देखने को मिल सकता है। ये पूरा सिनेरियो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा के चुनाव हुए और किस तरह से बीजेपी जो है कांग्रेस की सत्ता में रहते हुए भी किस तरह से उन्होंने जीत हासिल कर ली। अभी फिलहाल वो अपडेट्स इलेक्शन चुनाव के द्वारा, इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो वहाँ पे चुनाव किए गए और किस तरह से टॉस से बीजेपी जो है वो जीत गई, वो हमने यहाँ पे देखा। और बीजेपी की तरफ से जो उम्मीदवार जीते हैं उनका नाम क्या बताया मैंने, हर्ष महाजन। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि उनके अगेंस्ट में कौन थे, अभिषेक मनु सिंघवी जो कांग्रेस की तरफ से थे, जब जो कि उनके जगह पे सोनिया गांधी जी लड़ने वाली थी, लेकिन आंतरिक कला के वजह से वो राजस्थान के चुनाव से लड़ रही हैं। यहाँ पे आपको अभिषेक मनु सिंघवी आपको देखने को मिल रहे हैं कांग्रेस के तरफ से, जो कि अभी फिलहाल हार गए राज्यसभा चुनाव में और हर्ष महाजन के द्वारा जीत दर्ज की गई। राज्यसभा के चुनाव की अगर हम लोग बात करें तो हर दो साल में राज्यसभा के चुनाव होती है, ये ध्यान में रख सकते हैं। और अभी फिलहाल यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में एक सीट को लेकर के यहाँ पे चुनाव हो रहा था और उसी एक सीट का नतीजा जो है अभी आज शाम पाँच बजे आपको देखने को मिला। तो I hope ये पूरा डिटेल आपको लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। देख सकते हैं हर्ष महाजन को यहाँ पे, हर्ष महाजन जी। तो ये सारी बातें I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी किस तरह से अभी फिलहाल हिमाचल प्रदेश में आपको राज्यसभा चुनाव को लेकर के किस तरह से हलचल मची हुई है, उसको पूरा डिटेल में हम लोगों ने जाना, किस तरह से वहाँ पे आ, कांग्रेस की सरकार बहुमत में रहते हुए भी आज बीजेपी की सरकार के द्वारा वहाँ पे जीत दर्ज की गई, वो हम लोगों ने देखे यहाँ पे इस वीडियो में। किस तरह से हर्ष महाजन जी जो बीजेपी के उम्मीदवार थे वो यहाँ पे जीत हासिल किए। स्पीकर के बारे में हम लोगों ने जाना, आर्टिकल्स के बारे में हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया, किन किन आर्टिकल्स का यहाँ पे यूज़ किया गया है, शेड्यूल्स के बारे में हम लोगों ने कवर किया, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में हम लोगों ने जाना और किस तरह से सीट का डिस्ट्रीब्यूशन आपने देखा, किस तरह से कहाँ से कहाँ सीट दर्ज हुई वो हम लोगों ने पढ़ा। इसके साथ साथ एक और चीज़ आप देख सकते हैं कि जो छः सदस्य क्रॉस वोटिंग किए वो व्हीप का उल्लंघन करके आ, उन्होंने क्रॉस वोटिंग किया, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसके वजह से उनकी सीट को स्पीकर के द्वारा डिस्क्वालीफाई किया जाएगा शेड्यूल टेन रूल सिक्स के तहत। चलिए मुझे कमेंट सेक्शन में व्हीप के बारे में ज़रूर बताइएगा, व्हीप कहते किसको है, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग इसके बारे में बता पाते हैं। ठीक है, तो इस तरह के और news अपडेट्स के लिए चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। करंट अफेयर की क्लासेस डेली बेसिस पे सुबह आठ बजे और रात के आठ बजे दो टाइम होती है। आर्टिकल्स की सीरीज शाम में चार बजे चल रही है, उसको भी आप लोग देख सकते हैं, डेली उसकी वीडियोस आपको देखने को मिलेगा। तो currentaffairs से रिलेटेड और अपडेट जानने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।